Corona virus contact tracing app Aarogya Setu का सोर्स कोड पब्लिक कर दिया गया है। इस ऐप को लेकर पिछले कई हफ्तों से प्राइवेसी एक्सपर्ट सवाल उठा रहे हैं। इसके साथ ही इसके सोर्स कोड को पब्लिक करने की भी मांग थी। बता दें कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान NITI Aayog ने इस ऐप के सोर्स कोड को पब्लिक करने का ऐलान किया है। NITI Aayog के अनुसार इस ऐप को 41 दिन में करीब 10 करोड़ से ज्यादा लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। फिलहाल आरोग्य सेतु एंड्रॉयड ऐप का सोर्स कोड जारी किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ऐप के डेवलपर नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर यानी nic हैं और इन्होंने इस ऐप के लिए bug bounty का भी ऐलान कर दिया है, यानी कोई भी व्यक्ति इस ऐप की खामी ढूंढकर बताएगा उसे इनाम भी दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पिछले हफ्ते साइबर सुरक्षा एजेंसी ने कहा कि देश में आरोग्य सेतु मोबाइल ऐप के नाम पर ऑनलाइन धोखाधड़ी के मामलों में तेजी आई है। कोविड 19 महामारी के दौरान इंटरनेट यूजर्स की जिज्ञासा का लाभ उठाकर ठग उनके साथ साइबर धोखाधड़ी कर रहे हैं। एजेंसी ने आगे कहा कि साइबर अपराधी विश्व स्वास्थ्य संगठन से जुड़ी लिंक और लोकप्रिय वीडियो कॉन्फ्रेंस साइटों जैसे जूम आदि से मिलते जुलते लिंक बनाकर भी लोगों की संवेदनशील सूचनाएं चुरा रहे हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.